अगर आपने तीन महीने तक ration nahi liya तो आपका निरस्त हो सकता है ration card. जी हाँ, ये खबर बहुत ज़्यादा चल रही है यूट्यूब पर। तो इस इस इसके बा इसके बारे में बात करेंगे, यह सच है या यह कि झूठ है। सबसे पहले थोड़ा सा बता देता हूँ कि कुछ मेरे पास ए, कुछ कमेंट आए थे थोड़ा सा कोटे से संबंधित, वे पूछ रहे थे सर कोटे के बारे में थोड़ा बता दीजिए। तो दरअसल जो कोटा होता है वो गांव में गांव में भी मिलता है और शहर में भी मिलता है। जैसे लगभग ज़्यादातर अस्सी परसेंट लोगों का ration card है, सभी के ज़्यादातर अस्सी परसेंट के पास ration card है। तो अपने ration card से एक यूनिट पर पाँच किलो व्यक्ति ration ले सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं उसकी क्या भूमिका होती है, तो इसमें दो कार्य कर रही है स्वयं सहायता समूह की महिलाएं। जो पहला कार्य है क्या कर रही है, जिसे टेक होम एक नई सर्विस शुरू की है सरकार ने। जैसे स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं उनको टेंडर मिला हुआ है, जो आंगनवाड़ी केंद्रों पर जो सूखा अनाज बढ़ता है, यानी कि पुष्टाहार जो भी है वहाँ पर बढ़ता है, जैसे अनाज हो गया, चावल हो गया, दाल, घी, सूखा दूध, ठीक है, इस प्रकार से ये ration बच्चों को मिलता है। और जो लड़कियां होती है अट्ठारह साल से कम की, ये ration उनको दिया जाता है, ठीक है। और गर्भवती महिलाओं को ये ration दिया जाता है आंगनवाड़ी केंद्र के माध्यम से। तो उसमें जो स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएं होती है उसकी क्या भूमिका होती है, वह डीलर के यहाँ से जब कोटा बांटता है उसके यहाँ से ration उठाती है, चावल वगैरह, गेहूँ वगैरह वो उठा करके और बाकी सामान मार्केट से लाती है और वो सामान जो है आंगनवाड़ी केंद्र तक पहुंचाती है। तो उसमें इसका कमीशन जो है मिल जाता है, सरकार उसको इसका पैसा देती है, ठीक है। तो उसमें नियुक्ति की गई थी, अभी बहुत बड़ी संख्या में नियुक्ति की गई, जो स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं उनमें से नियुक्ति की गई थी, ठीक है। तो दूसरी सर्विस क्या है, जो स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं वे अब कोटा ले सकती है, यानी कि ration यानी कि कोटा धारक बन सकती है, यानी कि डीलर बन सकती है, वे कोटा बांट सकती है। तो उत्तर प्रदेश में एक हज़ार दस स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं जिनको कोटा मिला हुआ है। जी हाँ, ration बांटने का ठेका यानी कि उनको मिला हुआ है, वे ration बांटती है गांव में, एक यूनिट यूनिट पे जो है पाँच किलो मिलता है। तो स्वयं सहायता समूह की महिलाएं को यह काम मिला हुआ है एक हज़ार दस पूरे उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो अभी सरकार ने घोषणा की थी कि जो एसएसजी की महिलाएं हैं वह कोटा भी बांटेगी, ठीक है, और आगे भी मतलब आगे भी बांट सकती है, क्योंकि आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो जैसे इसके बारे में कोई सूचना आती है कि स्वयं सहायता समूह को कोटा कैसे मिलेगा, तो हम नेक्स्ट video के माध्यम से आपको बताते रहेंगे जब भी हमारी हमको कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है।
ठीक है, ये दो पॉइंट मैंने क्लियर कर दी है। अगर फिर भी कोई आपका सवाल रह जाता है तो कमेंट में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं कि तीन महीने तक ration नहीं लिया तो रद्द हो सकता है ration card. तो यह खबर लगभग टीवी चैनलों पर चल रही है और ये अखबारों में चल रही है, हिंदुस्तान न्यूज़ पेपर में भी आया था कि अगर आपने तीन महीने तक नहीं लिया तो उसमें दो स्टेट का दिया हुआ है, दो तीन स्टेट का। जैसे बात करते हैं इसमें बिहार, मध्य प्रदेश, उन्होंने इस पर अमल भी करना शुरू कर दिया है, यानी कि जो तीन महीने तक ration नहीं लेता, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या एक्शन लिया है कि जो तीन महीने तक ration नहीं ले रहे हैं उनकी रिपोर्ट मांगी गई है डीलर से कि आप उनकी रिपोर्ट हमें दे दो जिन्होंने तीन महीने से ration नहीं लिया है। ठीक है, और मीडिया में यह छाप दिया गया है कि जो तीन महीने तक महीने तक ration नहीं लेगा तो उसका ration card निरस्त हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार का विचार सरकार का चल रहा है। आदेश नहीं आया है ऑफिशियल रूप से उत्तर प्रदेश में कि हाँ, और अन्य राज्य में भी कोई ऑफिशियल रूप से इस प्रकार का डिसीजन नहीं आया है, लेकिन हाँ इस प्रकार की बातें चल रही है कि उनका जब जानकारी मांगी गई है तीन महीने की, तो सीधी सी बात है ये क्या लगाए जा रहे हैं कि उनका ration card निरस्त किया जा सकता है। उसके बाद तो उत्तर प्रदेश के खाद्य आपूर्ति विभाग ने हर जिले से इस संबंध में रिपोर्ट मांगी है, अभी मैंने इसको बता दिया है। तो केंद्र ने one nation one ration card योजना लागू कर दी है, यानी कि लागू हो रही है काफ़ी समय पहले से, और ये पूर्ण रूप से लागू हो, मतलब तीन चार महीने में पूरे भारत में लागू हो जाएगी, अपना लेंगे इसको हर राज्य। तो ये क्या होता है, कोई भी व्यक्ति ration card धारक किसी भी स्टेट से, किसी भी दुकान से ration ले सकता है। कहने का मतलब डीलर की दुकान होनी चाहिए किसी भी गाँव में, किसी भी शहर में, वहाँ से आप अंगूठे से अंगूठा लगा करके ration ले सकते हैं। पूरे भारत में कहीं से भी आप आज़ाद है, स्वतंत्र है। तो इसको क्या करेगी, ऐसा चल रहा है कि जो तीन महीने तक ration नहीं लेता उनके ration card काट करके, कहने का मतलब उनको आवश्यकता ही नहीं है उनको, यानी कि जब वे तीन महीने से ration नहीं ले रहे हैं तो सीधी सी बात है उनको आवश्यकता ही नहीं है ration की। अगर आवश्यकता होती तो वे लेते, तो सीधी बात है वे ज़रूरतमंद नहीं है, वे संपन्न लोग हैं, तो इस प्रकार से उनके ration card काटे जा सकते हैं। तो वह जब उनके ration card कटेंगे, ऐसा बता रही है सरकार अधिकारी कि जब उनके ration card कटेंगे तो ये ration card किसको मिलेंगे, वो जो अनाज है किसको मिलेगा, जो गरीब तबका है, जैसे कैंसर, कैंसर पीड़ित लोग हैं गरीब, ये ration उनको फ्री दिया जाएगा। कुष्ठ रोगी है, कुष्ठ रोगी क्या होते हैं, जिसको कोढ़ लग जाता है, जैसे हाथों में पैरों में कोढ़ लग जाता है ना, तो सारा शरीर का अंग जो है गल जाता है उसका। अगर जो जिसके पास कोढ़ी व्यक्ति के पास दूसरा लग जाता है, है ना, तो उसको भी ये जो है रोग लग जाता है, उसको समाज से थोड़ा अलग रखा जाता है ताकि वो रोग जो है ना लगे। ठीक है, तो कोढ़ बहुत बड़ी बीमारी होती है, सारे शरीर को गला देती है। तो जो कोढ़ी होती है और जो एड्स रोग रोगी होती है उनको यह ration फ्री में दिया जाएगा, इसकी तैयारी चल रही है, ऐसा अधिकारी बता रहे हैं। तो इकतीस मार्च यानी कि इकतीस मार्च 2021 तक पूरे देश में one nation one ration card योजना पूरे सूत्र योजना को पूरे सूत्र में पिरा दिया जाएगा, यानी कि पूरे तरीके से प्रॉपर रूप से पूरे देश में लागू हो जाएगी इकतीस मार्च 2021 तक। ठीक है जी, तो ये मैंने जानकारी दी है कि ration card के बारे में लगभग 99% ये चांस लग रहे हैं कि हाँ उनका ration card निरस्त हो जाएगा। ठीक है, ऐसा तो नहीं बताता कोई कि निरस्त कर दिया जाएगा, तो हाँ इसका मतलब यही आप समझ सकते हैं, सीधी सी बात है कि हाँ इसकी तैयारी चल रही है। ठीक है, तो ये जानकारी कैसे लगी? अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर कर देना ताकि उनके पास भी यह जानकारी पहुंच सके। तो और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन जरूर दबा देना ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन यानी कि सूचना आपको जल्दी से पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।